यह मेरा मोहन मुझे फालो कर रहा है देख सकते हैं आप यह देखो हलो दोस्तों फिर से एक नए ब्लोग में आपका स्वागत है मुझे उमीद है कि आप अच्छे से और स्वास्त होंगे और जहां भी होगे एकदम हसते होंगे और खिल खिलाते होंगे और देखिए मैं हूँ अपने क्रेशिफाम में और यहां का लूकेशन आप देख सकते हो यहां का एकदम साफ वातवरन और कटाई गेहों की कटाई हो गई है और यहां देखो एकदम साफ मैदान पड़ा है और मैं आया था आज क्रेशिफाम में और यह देखिए यह है मेरा मोहन यह देखिए बैट में ही 24 घंटे रहता है पूरा दिन और यहीं पेंड़ों में बाढ़ता है और आप देख सकते हो यह है जामुन का पेंड यह देखिए तूट गया हाँ आंधी में और मैं दिखाता हूं बैक कैमरे से को मदमक्खी लगी हुई है यहां पे जामुन के पेंड़ों में यह बहु के कारण यह यह देखिए मेरे पास पास ही रहता है यह मेरा मोहन मुझे फालो कर रहा है देख सकते हैं आप यह देखो मैं जहां जाता हूं वहां आता है यह देखिए कैसे फालो कर रहा है यह देखिए आंगे खड़ा आगे जाके खड़ा हो जाता है, यह देखिए, जाने नहीं देता, यह देखो, कैसे फालो कर रहा है, यह देखो आ रहा तीछे पीछे, यह देखिए, देख सकते हैं. गाज देखिए मैं अपने घर में हूँ तो अब ब्लोग को कॉंटिन्यू करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि आज मैं दिन में क्या करने वाला हूँ और गर्मी का सीजन और बहुत धूप है तेजिसे बहुत तेज गर्मी पड़ रहे हैं और देखिए यह है मेरी मॉसी करें आटा निकल रहे हैं और यह है मेरी मॉसी देख रहे है कैसे वीडियो बनाता है मॉसी को पता नहीं है कि वीडियो चालू है और आपको दिखाता हूं और एक मम्मी और है मेरी तो अभी हो खाना बना रहे हैं तो मैं दिखाऊंगो थोड़ी देर से कि आज हमारे यहां क्या बनने वाला गाइज देख सकते हो हमारे यहां आज क्या बन रहा है यह है बेशन और यह है मेरी मम्मी मम्मी हाई करो यह देख ममी क्या बना रही हो चिल्ला और लपसी यह भिया ग्रमीर लोगों का भोजन जो गाओं में बनता है साइद आपने कभी नहीं खाया होगा तो आएए और आप लोगों को भी कभी ने कभी खिलाऊंगा और देख सकते हो यह है मेरी माता राम और यह है मेरी माता राम मेरी दो मम्मिया और यह मेरी बुगा जी मेरी बुगा जी है देखो बेशन घोर रही है और यह मम्मी लपसी बना रही है देखे गाज यह है चिल्ला आपके यहां क्या बोलते हैं कमेंट करके जरूर बताना य यह मेरे मम्मी ने बनाया है तो गैज खाते हैं। तो गाइच आप सभी को मैं यही कहूंगा कि गर्मी का हशीजन अराम से अपने घर में रहे और एकदम मस्त रहे और इधर उधर सफर मत ज्यादा करिए क्योंकि गर्मी है गर्मी में तवियत भी डिस्टर्ब हो सकती है तो गाइच यह मोहन के पास जाता हूं देखना यह आजा यह देखो आगया और यह देखना मुझे कैसे फालो करके आएगा यह देखे आजा आज जा यह देखो कैसे आ रहा है गाइच यह हमारे फार्म का माइंगो ट्री तो देखिए कितना फल दिये हुई है तो गाइच जिसको भी आम खाना हो तो आ सकता है खाने देखो एकदम निसुलक माइंगो जो भी इच्छुक हो तो आ सकता है मैं उसको माइंगो जरूर खिलाओंगा गाइच देखिए मैं हूँ अपने क्रेशी फार्म में और यह देखिए हमारा माइंगो ट्री देखो फल दिख रहे हैं इसके और देखिए यहां का लुकेशन एकदम सुनसान इलाका है तो गाइस देख सकते हैं आप आपको यह ब्लॉग अच्छ लगा होगा अगर आपको यह ब्लॉग अच्छ लगा हो तो चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब करें और लाइक करें तो आम मिलते हैं जल्दी नेस्ट झाल झाल